कि नमस्कार जी मैं अमर्जी सिंग मलेशिया के क्वालालंपूर एयरपोर्ट से बोग रहा हूं यहां पे हमारे पास कम से कम 300 के करीब इंडियन भारती जितने भी हैं वो सारे फसे हुए उसमें साउफ इंडियन है पंजाबी है लगबख सारे इंडिया से और जो फसे हुए ह हम पिछले तीन दिन से यहां फसे हुए हमने दो या तीन बार टेक्टेक खरीदी हैं अब हम लोगों के पास पैसे भी खतम है और खाने के पैसे भी बिल्कुल नहीं है हम लोग इतने परशान है कल से हमें ना तो किसी अमबैसी ने कॉन्टेक्ट किया है और ना ही हमने देशों से यहां पर लोग आते हैं जाते हैं किसी एक भी देश का आदमी यहां पर फसा हुआ नहीं है किसी बीए इंडियन से इंडियन सिर्फ इंडियन फसे हुए हैं अगर आप तक परशाशन तक हमारी इंडियन गौवर्मेंट तक आवाज पहुंच रही है तो आपके निकालने वाला नहीं है प्लीस हमें यहां से निकालिये चोटे-चोटे बच्चे हैं और आप हम बाते करते हैं पाकिस्तान का एक भी नागरिक यहां बहुते से बहुत कम जोर है उनका एक भी नागरिक नहीं फसा लेकिन हम लोग फसे हुए Cristie से जल्दी निकाला जाए कब निकालेंगे चम्मारी बात सुनिये द्यान से सुनिये यह भी है आ पढ़ेंखें और हमारे यह मैं पूर पूरेंगे कुछ से हैं और उद्प से केमरा को रिक्वेस्ट करूंगा उदर दिखाईए बहुत से बहुत से एसे लोग वसे हैं जिनके चोटे-चोटे बच्चे हैं आखके वी लिखा गया ओपर ले पाँ से बीज़े बेटा को तरब हुआ है तंदे समय कार से ही इस पर भाड़ है भाड़ है जुने बस जी बाइट जी देखो शोड़े शोड़े बच्चे बस बच्चे बच्चे कि यह देखो शोड़े शोड़े बच्चे हमारा वीडियो बोलनों तो सही पहले बतलाई आप कहां से हो मिनम बतलाई आप कहां से हो कुजराची में नहीं इंदी रोलो हम लास्ट टेन निन से एरफर्ट पे सोये हुए हमारी कोई मदद नहीं कर रहा है इंडियन एंबेसी हमको कोई जवाब नहीं दे रहा है हम यहीं पर है और हमारे पास नाने की सुविदा है कोई सुविदा नहीं है